मैंडग और चुवा की कहानी बहुत समय पहले की बात हैं किसी गनी जंगल में एक चोटा सा जलासय था उसमें एक मैंडग रहा करता था उसे एक तोस की तलाश थी एक दिन उसी जलासय के पास के एक पेड के नीचे से चुवा निकला चुवे ने मैंडग को दुखी देखकर उससे पूचा दोस्त क्या बात है तुम बहुत उदास लग रहे हो मैंडग ने कहा मेरा कोई दोस नहीं है जिससे मैं देर सारे बाते कर सकूँ अपना सुग दुग बताऊं इतना सुनते ही चुवे ने उचलते हुए जवाब दिया अरे आज से तुम मुझे अपना दोस समझो मैं तुमारे साथ हर वक्त रहूँगा इतना सुनते ही मैंडग बेहत कुश हुआ दोस्ती होते ही दोनों गंटो एक दूसरे से बात करने लगे मैंडग जलासेयर से निकल कर कभी पेर के नीचे बने चुवे के बिल में चला चाता तो कभी दोनों जलासेयर के बाहर बैट कर काफी बाते करते दोनों के बीच की दोस्ती दिनों दिन काफी गेरी होती गए चुवा और मैंड़क अपने मन की बात अकसर एक दूसरे से साजा करते थे पोते होते मैंड़क के मन में हुआ कि मैं तो अकसर चुवे के बिल में उससे बाते करने चाता हूँ लेकिन चुवा मेरे जलसाए में कभी नहीं आता ये सोचते सोचते चुवे को पानी में लाने की मेंड़क को एक तरकीब सूची चलाक मेंड़क ने चुवे से कहा दोस्त हमारी मित्रता बहुत गहरी हो गही है अब हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे एक दूसरे की याद आते ही हमें अबास हो जाए चुवे ने हामी बढ़ते हुए कहा हाँ जरूर लेकिन हम ऐसा क्या करेंगे दुष्ट मेंड़क फटाक से बोला एक रसी से तुमारी पूँचो मेरा एक बार बैर बान दिया जाए तो जैसी ही हमें एक दूसरे की याद आएगी तो हम उसे कीच लेंगे जिससे हमें पता चल जाएगा चुवे को मेंड़क के चाल का जरा सा भी अंदाजा नहीं था इसलिए बोला चुवा एक दम इसके लिए राजी हो गया मेंड़क ने जल्दी जल्दी अपने पैर और चुवे की पूँच को बांग दिया इसके बाद मेंड़क ने एक दम पानी में चलांग लगा ली मेंड़क खुश था क्यूंकि उसकी तरकीब काम कर गई वही जमीन पर रहने वाले चुवे की पानी में हलात तराब हो गई कुछ तेर चटपटाने के बाद चुवा मर गया बास असमान में उड़ते हुए ये सब देख रहा था उसने जैसी ही पानी में चुवे को तैरते हुए देखा तो बास तुरंद उसे मुँ में दबा कर उड़ गया दुष्ट मैंडग भी चुवे से बंदा हुआ था इसलिए वो भी बास के चंगुल में फस गया मैंडग को पहले तो समझ ही नहीं आया की हुआ क्या वो सोचने लगा आकर वो आसमान में उड़ कैसे रहा है लेकिन चुवे के साथ साथ पास उसे भी खा गया मैंडग और चुवा की कहानी से सीख दूसरों का नुकसान पहुँचाने की सोच रखने वालों को कुद भी नुकसान उठाना पड़ता है जो जैसे करता है वो वैसा ही बड़ता है इसलिए दोष्ट लोगों से दोस्ती नहीं करनी चाहिए और हर किसी की हां में हां नहीं मिलानी चाहिए बलकि अपनी बुद्धी का पी प्रयोग करना चाहिए दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगे प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें ये थाँ प्लीज दोस्तों अपना चाहिए